आईएजी के माध्यम से हम हर बार आपको नए नए व्यवसायों की जानकारी देते हैं आज हम आपको बता रहे हैं कॉर्टन विक्स यानि रूई बत्ती बनाने के व्यवसाय के बारे में कॉर्टन विक्स यानि रूई बत्ती का बिजनस बहुत ही प्रचलित बिजनस है और इस व्यवसाय को शुरू करके अच्छा खासा मुनाफा कमाया जा सकता है रूई की बत्तियों का उप्योग पूजा और तेवहारों के दोरान घरों में दिया जलाने में किया जाता है भारतिया घरों में और अन्य देशों में भी बाती का उप्योग बढ़ रहा है समान रूप से नवरातरी, दिवाली जैसे तोहारों के दोरान घर, कार्याले, स्कूल, कारहानों में, प्रार्थनाओं में नियमित रूप से रूई बत्ती का उप्योग किया जाता है लगू द्योक शेत्र में रूई बत्ती की अच्छी मांग है। ये कम निवेश वाला व्यवसाय है जिसे आप अपने घर से शुरू करके अच्छी आय प्राप्द कर सकते हैं। मार्केट में रूई बत्ती बनाने की बहुत सारी मशीने उपलब्ध हैं। जैसे मैनूल मशीन, लंबी बत्ती मशीन, सेमी आटोमेटिक मशीन और डिजिटल मशीन। डिजिटल मशीन के कीमत 32,000 से शुरू होती है और इस डिजिटल मशीन से रोज का 4 किलो का प्रोडक्शन क किया जा सकता है और सेमी आटोमेटिक मशीन 24,000 से 30,000 तक मार्केट में उपलब्ध है। इस मशीन से अगर आप रोज 8 घंटा काम करेंगे तो आपका रोज का प्रोडक्शन 3 किलो तक आराम से किया जा सकता है। आप जान लेते हैं रौ मटीरियल के बारे में। रूई बत् के लिए आकरशक डिब्बे और पॉलिथीन बैक्स और सीलिंग मशीन की जरूरत होती है। सेमी आटोमेटिक मशीन के जरिये कॉटन बत्ती को आसानी से बनाया जा सकता है। सबसे पहले आप कॉटन को दो हिस्सों में तोड लें। फिर इस कॉटन को उपर की तरफ पकड़ करिए ताकि बत्तियों में फिनिशिंग आ सके। अब आप खुद देख सकते हैं कि कितनी अच्छी बत्तियां तयार हो रही हैं और इन रूई बत्तियों की ये खासियत है कि आराम से खड़ी हो जाती हैं। हाज से बनाए गई बत्तियों की तुलना में ये बत्तियां बहतर होती हैं पैकेजिंग और प्रॉफिट आपको पैकेजिंग के लिए पैकेट्स की भी जरूरत होगी जो मार्केट में उपलब्ध है और अधिक आकरशक दिखाने के लिए आप बॉक्स का इस्तमाल कर सकते हैं वेट के हिसाब से इन बत्यों की पैकिंग की जाती है ये कलरफु पैकेट की बात करें तो एक किलो की कॉस्टिंग तक करीबं 300 रुपे तक आती है और अगर आप 10 रुपे की MRP वाले पैकेट्स बनाते हैं तो आप एक किलो में 120 पैकेट्स बना सकते हैं जिनका रीटेल प्राइस करीब 1200 रुपे होता है इस तरह से आप लगभग एक दिन मे 240 पैकेट्स तयार कर सकते हैं जिनका रीटेल प्राइस 2400 रुपे होता है यानि अगर आप उसको रीटेल में बेचेंगे तो करीब हर रोज 1800 रुपे कमा सकते हैं और अगर आप उसको हूल सेल में बेचेंगे तो आप एक पैकेट 6 रुपे में बेच सकते हैं जिसकी टोटल उद्योग है इस विवसाय के लिए आपको अलग से किसी एरिया की जरूरत नहीं पड़ेगी आप घर के एक कमरे से भी से शुरू कर सकते हैं रूई पत्ती की मशीन बहुत बड़ी नहीं होती और अगर रोज 8 घंटे इस मशीन पे काम होगा तो महीने का बिजली का बिल 100 रुपे से 150 रुपे तक आएगा बात अगर लीगल फॉर्मालिटीस की करें तो इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको अपने नस्दी की जिला उद्योग केंदर से लाइसेंस लेना होगा और अगर आप ISO सर्टिफिकेशन लेते हैं तो वो भी आपके बिजनस को बढ़ाने में काफी मददगार साबित होगा अगर आप भी चाहते हैं इस उत्योग को शुरू करना तो IID से जुड़िए जहां आपको अपने बिजनस से जुड़ी सारी समस्याओं का समाधान मिलेगा हमारे expert episode के जरिए bankable project report और plant machinery की पूरी जानकारी IID आपको देगा और हर हफ़ते हम आपके लिए लेकर आते ही हैं industrial documentaries जिसमें आप हर बार कुछ नए बिजनस के बारे में जानते हैं आईए और जुड़िए दिये गए contact numbers और links के थुरू हमसे समपर करें एक काम्याब उद्यमी बनने का सफर IID के साथ तै करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए